हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप सभी। तो आज हम बात करने हैं वाले हैं drawing basic concept knowledge revision. तो आज हम बात करने वाले हैं pencil के बारे में। तो जैसे कि मैंने फर्स्ट अपने ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट वीडियो में बता चुका हूँ कि ड्राइंग में कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाते हैं और उनका क्या उपयोग है। तो उसमें हमारा एक था pencil. तो pencil तो आज हम बताने वाले हैं कि pencil क्या होती है और ये कितनी ग्रेड की होती है तथा कितनी टाइप्स की होती है और किस pencil का किस प्रकार उपयोग किया जाता है, ये कैसे दिखती हैं, तो मार्केट में हम इनको कैसे लें, तो ये सब आज हम बात करने वाले हैं। तो फर्स्ट फ्रेंड्स, अगर, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के पास शेयर करें। तो वीडियो शुरू करने से पहले जल्द से जल्द कमेंट, लाइक एंड अपने दोस्तों के पास शेयर करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं pencil की। तो pencil यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रेड्स और उसके ग्रेड है। तो यहाँ, यहाँ पे हम कई टाइप्स के ग्रेड लिखे हुए हैं जो कि हम pencil का यूज करते हैं। तो बी अक्सर हम लोग जो घर पे ये नटराज और अप्सरा की pencil use करते हैं या एच बी या बी क्वालिटी की होती है। और हम मार्केट पे जाते हैं, हम केवल बोल देते हैं कि हमको pencil दे दीजिए, तो वो हमें एक pencil निकाल के देगा। तो केवल हमको कंपनी पता होती है कि अप्सरा की चाहिए, नटराज की चाहिए, लेकिन उसमें जो लिखा होता है कि ये बी है, टू बी है, थ्री बी है, फोर बी है, ये केवल इंजीनियरिंग में आने के बाद ही पता चलता है कि इन सभी पेंसिलों का यूज क्या है। तो इससे हमें इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि इन पेंसिलों का यूज क्या है। तो हम मार्केट में जाने के बाद हम जब engineering drawing बनाते हैं तब हमको पता चलता है कि इन पेंसिलों का यूज ये है। तो यहाँ पे हम B, two B, three B, four B, H B and H, two H, three H, four H, zero point five, zero point seven and two point five पेंसिलों का उपयोग किया है। तो यहाँ पे एच बी एंड जो एच pencil होती हैं तो इस इन दोनों का हम सबसे पहले बात करते हैं बी pencil. तो बी हमारा pencil होता है केवल मोटी लाइनों को खींचने में, एंड टू बी होता है मोटी लाइनों को खींचने में, एंड थ्री बी जब हम उसमें कोई लेयर या बॉक्स बना रहे हैं तब उसका उपयोग होता है। अधिकतर इन पेंसिलों का जो आर्किटेक्चर होते हैं हमारे, वही लोग यूज करते हैं। और जो हमारा एच बी होता है और एच होता है, तो ड्राइंग में जब हम बनाते हैं और उसको एरो लगा के उसको उसका नाम लिखते हैं तो वहाँ पे हम H B and H pencil का प्रयोग करते हैं। And two H, two H जो कि एक मोटी pencil होती है, इसका भी हम उपयोग डार्क लाइन खींचने में किया जाता है। और फोर एच ये काफ़ी मोटी होती हैं, जिनका उपयोग हम बड़े पैमाने या किसी का स्केच बनाने में किया जाता है। Zero point five pencil, zero point five pencil ये एकदम पतली pencil होती, बारीक pencil होती। इसमें एक, इसमें हम इसको हम ड्राइंग में इस्तेमाल करते हैं और इसको हम सेंटर लाइन या कहीं पर खींचने के लिए करते हैं। यहाँ पे 0.5 तो इंजीनियरिंग में अधिकतर यूज होने वाली pencil 0.5, 0.7 एंड 2.5 और एच बी और एच है। तो ये हमारी पांच पेंसिलें होती हैं, जहाँ से जिसके बारे में हम कुछ पेंसिलों को दिखाने वाले हैं। तो ये हमारा है, ये हमारी है जी ज़ीरो पॉइंट सेवन, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है ज़ीरो पॉइंट सेवन, तो ये हमारी ज़ीरो पॉइंट सेवन pencil होती है। यहाँ ऊपर ऊपर इसके रबड़ लगा हुआ होता है, यहाँ पे इसके एक्सिस पे। ये हमारी इतनी डाया की होती है ये। तो हम अगर इससे खींचेंगे तो हमारी देखिए ये थोड़ा मोटी लाइन आती है। तो ये pencil से लिखते वक्त हमारी जैसे ये अभी टूट गई तो इससे लिख नहीं पाते हैं, ये ये हमारा ऐसे पार्टिकल टूट जाते हैं तो इससे लिख नहीं पाते, तो इसलिए हम एच बी और एच pencil का इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पे हम ज़ीरो पॉइंट सेवन ये हमारी pencil होती है और यहाँ पे हमारी pencil होती है दूसरी, ये ये हमारी है ज़ीरो पॉइंट फाइव, यहाँ पे लिखा हुआ है ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो इस प्रकार जब हम मार्केट पे जाएंगे तो उस पर उसके pencil के ऊपर लिखा होता है zero point five and zero point seven H B H, ऐसे pencil use होती है। तो जो जो हमको इस्तेमाल करना हो वही वही pencil लें। और ये काफ़ी प्रकार की होती हैं। तो यहाँ पे ऊपर रबड़ लगा हुआ है, जैसे कि हम ज़ीरो पॉइंट सेवन में बात करते हैं तो यहाँ पे हम ये इसका ये इत, इतना पातल पतला डाया का होता है और इसको जब चलाते हैं तो एकदम बारीक चलती है, ये एकदम बारीक। तो ये उससे हल्की चलती और ये ड्राइंग में तो इस प्रकार हम पेंसिलों का यूज कर सकते हैं। और जब भी मार्केट में जाएं तो वहाँ पे pencil के ऊपर देखें कि वो किस ग्रेड की pencil है और तभी ख़रीदें। आपके पास अभी भी अभी भी तो आपके पास प्रेजेंट में जो pencil अभी भी रखी हुई है और उसको उठाओ और उसको ऊपर देखो कि वो किस ग्रेड की pencil है। अगर आप इंजीनियरिंग में अभी एक भी बार ड्राइंग नहीं बनाए हैं तो वो कोई भी कंपनी की भी pencil हो, लेकिन उसके ऊपर एच बी या एच दो ही क्वालिटी की बस pencil आम लोग यूज करते हैं, लेकिन केवल जो इंजीनियर होते हैं वही इन क्वालिटियों की pencil को यूज करते हैं। तो तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो एंड सब्सक्राइब करो एंड अपने दोस्तों के पास जल्द से जल्द शेयर करो। Thank you for watching.